सरकार चाती है कि हम इस मुद्धे को उठाये ना प्रेशर ना बनाए कि जुनोंने मर्डर किया वो भाग के निकल जाए अगर हात्रस में हम गए नहीं होते वहाँ पे जिसने जिनोंने बलतकार किया था वो सब स्कॉट फ्री निकल जाते अगर हमने उससे पहले उनके MLA के बारे में नहीं बोला होता हूँ बाग चे निकल जाते तो इसलिए हम दबाव डाल रहे हैं जो आपके जिम्मेदारी उसको तो आप निवाते नहीं हो उल्टा आप सवाल पूछते हो कि ये पॉलिटिक्स हो रही है आपके जिम्मेदारी भी है उसको तो आप भूल गए और पिर कहते हो हमें कहते हो तेंक यू निव्स नेशन से मोहित क्यूंकि क्यूंकि देश का जो धांचा है institutional जो structure है उसको BJP RSS ने काबू कर लिया है और ये सिरफ मीडिया की बात नहीं है आप जानते हो मीडिया को किस प्रकार से कंट्रोल किया जाता है इसी प्रकार से हिंदूस्तान के सब institutions को control किया गया है सिंपल्स आंसर है Thank you sir NDTV dictatorship देखिए यहाँ पे जो democracy हुआ करती थी आज हिंदूस्तान में dictatorship है सीरीजी बात है राजनेता उत्तर प्रदेश में नहीं जा सकते कल से हमें कहा जा रहा है कि भाई आप उत्तर प्रदेश नहीं जा सकते शत्तिसगर के चीफ मिनिस्टर जाते हैं किसानों से मिलने जाते हैं उनको कहा जाता है सेक्सिन 144 यह कहते हैं मैं तो कहला हूँ 144 कैसे लागू होगा कोई जवाब नहीं अब dictatorship किस बात की है क्यों dictatorship क्योंकि भयंकर चोरी हो रही है जो small medium businesses हैं छोटे भी अपा रही हैं उन से चोरी हो रही है किसान है उन से चोरी हो रही है और जो आम जनता है उनके जेब में से चोरी हो रही है petrol, diesel के दाम बढ़ते जाते हैं और जो हिंदुस्तान की आवाज है उसको कुछला जा रहा है सुनिल see it is a narrative that is being built by the forces that I mentioned it is a narrative that is built using institutions it is built using the police it is built using all these different structures but what you will find is that there is a limit to this narrative and you will find sooner rather than later there will be an explosion the size of which people are not understanding so what we are trying to do is we are trying to tell the government let the democratic process work this is what the country is about do not interfere with the democratic process because it is a safety valve if you shut the safety valve other types of problems will come right so we are pushing for maintaining the democratic process we are also pushing when I when we go when the chief ministers myself others go to visit this family we are trying to give them confidence that in this country you cannot be run over by a criminal who calls himself the home minister's son and then nothing happens we are not going to allow that that is the message we are trying to give him it's a message of hope right today those families don't have hope today the farmer doesn't have hope that is what we are doing one second Sunil please don't mind one question at a time there are other friends waiting Supriya please sir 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 देखिए चाहे प्रियंका हो चाहे मैं हूँ चाहे हमारे फैमिली का कोई भी हो मैन हैंदलिंग से हमें कोई फरक नहीं पड़ता कुछ फरक नहीं पड़ता हमारे से आप कुछ भी कर लीजिए हमें कोई फरक नहीं पड़ता हम किसानों की बात कर रहे हैं हमें बंद कर दीजिए, manhandle कर दीजिए, मार दीजिए, गार दीजिए, कोई फरक नी पड़ता, हमारी ये training है, सालों से, सालों पुरानी training है, ये training हमें फ़र्वार देता है, तो उससे कुछ फरक नी पड़ेगा, नहीं, land acquisition bill का मैंने आप से कहा, कि ये systematically किया जा रहा है,